नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां मौसम विभाग की तरफ से अगले चार दिनों तक भारी बारिश को लेकर Alert जारी किया गया है। आपको बताते चले कि मौसम को लेकर लगातार अपडेट हम बताते रह रहे हैं। वहीं अगर राजधानी patna की बात करें तो राजधानी patna में भी बारिश को लेकर मौसम विभाग ने Alert जारी किया है। किन किन जिलों में मौसम विभाग की तरफ से Alert जारी किया गया, चलिए हम आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। I am D की संभावना सटीक होने से हर दिन बारिश हो रही है। पूरे उत्तर bihar ही नहीं, मध्य bihar के भी अच्छे दिन देखने को मिल रहे हैं, जहां लोगों को बारिश देखने को मिल रही है। बारिश से आम जन खुश है, इन्हें गर्मी से राहत मिली तो वहीं किसानों के चेहरे खिल गए हैं। उनके खेतों में बारिश का पानी लगने लगा है। एक सप्ताह पूर्व तक बारिश का पानी खेतों में सूख जाता था, पर अब वो बात नहीं है। अब खेत में पानी लगा देख किसान खुश हैं। बहुत सारे किसान बचा हुआ धान का रोपनी पूरा करने में जुट गए हैं। सीतामढ़ी जिले में शनिवार को रात जोरदार बारिश हुई। वैसे मौसम विभाग के अनुमान लगाया था कि रात्रि में नौ बजे से बारह बजे तक सीतामढ़ी जिले में बारिश होगी और ऐसा ही हुआ। वहीं मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि वहीं मौसम विभाग की तरफ से यह जानकारी मिली है कि bihar के कुछ जिलों में बारिश हो सकती है, जिसमें मधुबनी, दरभंगा के अलावा औरंगाबाद जिला शामिल है। वहीं आपको बताते चले कि इसी तरह रविवार को दरभंगा में खूब बारिश देखने को मिली है। वहां के धान के खेतों में जल जमाव हो गया है, इससे किसान राहत महसूस कर रहे हैं। मौसम विभाग ने जारी बुलेटिन के अनुसार रविवार को दोपहर दो बजे से शाम पांच बजे तक मधुबनी, दरभंगा के अलावा औरंगाबाद जिले में बारिश हुई, जो सटीक साबित भी हुई। इस तरह तीन बजे से छह बजे तक उत्तर bihar के शिवहर, पूर्वी चंपारण, दरभंगा, मधुबनी समेत मध्य bihar के कुछ जिलों में बारिश की बात कही गई थी और वो सच निकली। भारतीय मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी मिली है कि अगले दो दिनों के दौरान हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश, bihar और पश्चिम बंगाल और कई जगहों पर खूब बारिश हो सकती है। सोलह और सत्रह अगस्त को बारिश की पूरी संभावना है। बहरहाल बारिश का ऐसा ही आलम रहा तो जिले की नदियों में उफान आने के साथ ही लोग बाढ़ से भी प्रभावित होने लगेंगे। जहां एक तरफ मौसम विभाग की तरफ से सोलह और सत्रह अगस्त को खास करके bihar के अलग अलग जिलों में भारी बारिश को लेकर चेतावनी जाहिर की है, तो वहीं आपको बताते चले कि मौसम अभी फिलहाल ऐसे ही सक्रिय बना रहेगा, जहां एक तरफ लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलेगी और लोगों को बारिश देखने को मिल सकती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे news4Nation.